पोसिने का थेका ले रखा है आप हिंदूं को ले भूज सालग से Step हिंदूं को हिंसक कहते हैं जिस धर्म में चीठी को मारने की अनुमति नहीं है उस हिंदु समाज हो इज कभी और पी उनके मूँ से सुना है को से बंदे मात्रम का नारा सुना है कभी उनके मूँ से सुना प्रणाम शव्द सुनाराम राम राम सुना वारतichen कि जये मादाma कि आकभी आपने यह है कि लोगसभा के पटल पर जो राहूल गांदी जी ने पूरे हिंदु समाज को गाली दी है क्या उससे अखलेश आदब सहमत है संसद में दिखाना महादेब का अपमान है भगवान शिप का अपमान है जहां भगवान शिव है हुआ तो हम सद्धा से बात करते हैं आस्था से बड़ी कोई चीज नहीं है जीव से निकाला एक फोटोर दे भगवान शिव कोई फिल्मी का लाकार थोड़े है भगवान शिव देवादी देव महादेव नमामी शमीशान निर्वान रूपम विवुम व्यापकम ब्रह्म वेदस वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकास माकास वासो वजेहम ये गलत है मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ सबसे पहले तो माफी मांगनी चाहिए राहूल गांदी जी को कि भगवान शिव कोई नौटंकी के पात्र थोड़ी है जिस तरह जेब से निकालो संसत के पटल पर रखतो दूसरी बात उन्होंने हिंदूओं को कोसने का ठेका ले रखा है क्या आप हिंदूओं को हिंसक कह रहे है हिंसा से हिंदूओं का मतलब क्या है जिस धर्म में चीटी को मारने की अनुमती नहीं है उस हिंदू समाज को आप हिंसक बता रहे है मुझे लगता है कि राहूल गांदी जी को ऐसा लगता है कि हिंदूओं को मिटाई बेना हिंदूओं को खतम किये बेना हिंदूओं को क्रिटिसाइज किये बेना बीजेपी को नहीं हराय जा सकता पहले वो समझते थे कि BJP हिंदुत्व है अब उन्हें लगता हिंदुत्वी भाजपा है आज उन हिंदुओं को बड़ी ठेस लगी होगी बड़ी तकलीफ हो रही होगी जिन्होंने इने वोट दिया है ये बहुत बड़ी चिंतन का विश है अब पूरे विपक्ष के उन नेताओं को भी सोचना पड़ेगा मैं पूरे विपक्ष के राजिनेतिक दलों के नेताओं मैं पूछना चाहता हूँ अखलेश यादव जी से जवाब ने ममता भेनर जी तेजस्वी यादव बताएं ममता भेनर जी जी अर्विंद केजरिवा जी सब बताएं क्या हिंदू हिंसक है क्या हिंदू ने आपको वोट नहीं दिया है जिन हिंदू ने आपको वोट दिया है वो कितना दुखी हो रहे होंगे क्या पूरी कम्यूनिटी को हिंसक बताना जारा है मुझे लगता है कि राहूल जी को हिंदू समाज से छमयाचना करनी चाहिए जो वो नहीं करेंगे फिर भी मैं अनुरोध करना हूँ और मैं अपेक्षा करता हूँ तो उन्हें करनी चाहिए देखे सवाल एक व्यक्ति का नहीं है सवाल एक पाइटी का नहीं है सवाल भारत का है सवाल भारत के अस्तित्त और अस्मिता का है प्रदानमंत्री किसी पाइटी का, किसी एक राज्य का नहीं होता प्रदानमंत्री जब बन जाता है तो भारत को रिप्रेजेंट करता है उसका सम्मान होना चाहिए जो राहुल गांदी करना नहीं चाहते राहुल गांदी जी नरेंदर मोदी से इतनी नफरत करते हैं कि उन से नफरत करते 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 वो इस देश से नफरत करने लगे है और ये इरशा उनका जो भाव है इरशा का जो भाव है ये उनके शब्दों में आ जाता है हमारे हैं संस्कृती है हमारे सबता है वो लोगशवा अद्यक्ष के ऊपर भी टिपड़ी कर रहे हैं, लोगशवा अद्यक्ष ने आज बहुत अच्छी तरह ऐसे समझाने का प्रयास किया कि यह हमारी संस्कृति का हिस्सा है, हमसे कोई बड़ा आता हम उसे प्रणाम करते हैं लेकिन भारत की संस्कृति की बात हैं राहुजी की समझ में नहीं आ सकती है उनकी समझ में भारत की संस्कृति और सब्धा की बात है नहीं आएंगी जिनकी परवरिश विदेशी तरीके से हुई है मुझे लगता हुन्हें मुद्रा का अर्थी नहीं पता वह मुद्रा वो सोच रहूंगे धन पैसा करंसी आप तो अभेमुद्रा की बात करते हैं उनकी टीम ने उने कुछ सिखाया होगा सुभा उनका क्या लेना देना साधना से उनका क्या लेना देना संसकारों से उनका क्या लेना देना बारत की संस्कृति और सब्बता से कभी उनके मूँ से सुना है कि बंदे मातरम का नारा सुना है आपने कभी उनके मूँ से सुना प्रणाम शब्द सुना है राम राम सुना है बारत मता की जै सुना है कभी आपने उनके मुह से सुना है नहीं सुना होगा ये सब की सब जो बाते हैं ये सब बैमानी है हिंदू को गाली देना तो उनका शौक बन गया फैशन बन गया है पर आज सवाल ये है कि लोकसभा के पटल पर जो राहूल गांदी जी ने पूरे हिंदू समाज को गाली दी है क्या उससे अखले श्यादब सहमत है जबाल देना ये वो सब नेता हैं जिन्होंने अपना नेता राहूल जी को चुना है मेरा सवाल कॉंग्रेस पार्टी से नहीं है मेरा सवाल आज विपक्ष के उन नेताओं से जन्होंने राहूल गांदी जी को अपना नेता चुना है क्या हिंदू समाज हिंसक है क्या हिंदू समाज हत्यारा है क्या हिंदू समाज आंकारी है क्या हिंदू समाज जो भी राहूल जी कह रहे हैं उससे सहमत है ये जवाब इनको देना चाहिए और देना पड़ेगा अब को नहीं लगता है कि राहूल का जिकर के और जो बात आप कहा रहे हैं तस्वीर वियूर ने लिखाई एलोपी के नाते इंडिया एलाइंस के तरफ से आम सहमती बनी होगी इस बात पर पूरे विपक्ष को पूरे विपक्ष की नई नई टूओने में उन्हों कितना समय लगेगा आज तो पहला दिन है अभी तो शुरुवात है इफ्तिदाई इश्क है रोता है क्या आगे-ागे देखिए होता है क्या जिस तरह से कॉंग्रेस को बरबाद किया है राहुल जी ने पूरे विपक्ष को भी बरबाद करने का बरबाद करने में उने ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा पूरे विपक्ष को जवाब देना पड़ेगा क्या हिंदू समाज हिंसक है बस मैं ऐसा मानता हूँ जो सरकार होती है वो कोई स्कीम लाती है दूसरी सरकार दूसरी लाती है इस स्कीम की आलोचना करना आपका लोकतांतरी का अधिकार है आप करिए पर देश की सेवा में वो जाता है जिसमें देश के लिए जज़बा होता है अगर दस साल देश की सेवा करने का मौका मिले तो अच्छा चार साल मौका मिले वो भी अच्छा चार पल को भी अगर देश की सेवा में जाने का मौका मिलता है वो भी हम अपना स्वभाग समझते हैं हम माभारती के सपूत हैं साहब उन से पूछो न जो देश की सीमाओं के ऊपर खड़े होकर के राद दिन देश की सुरक्षा करते हैं तो इस जजबे को ये नेता नहीं समझेंगे ये नहीं समझेंगे इनकी समझ में नहीं है इनके दिमागों से वो सॉफ्ट्वेर ही गायब हो गया है देश भक्ती का सॉफ्ट्वेर राष्ट भक्ती का सॉफ्ट्वेर सनातन का धर्म का परंपराओं का ये सॉफ्ट्वेर गायब हो गया है अब उसे दुबारा अपलोड करने के लिए पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा